किमाने के आंगन में उसे किर्णों का दे उपहार उशा ने हस अभिनन्दन किया और पहनाया ही रकहार जगे हम लगे जगाने विश्व लोक में फैला फिर आलोक व्यों तम पुंज हुआ तब नष्ट अखिल संस्रिति हो उठी अशोक विमलवाणी ने वीणा ली कमल कुमल कर में सब प्रीत सप्त स्वर सप्त सिंधू में उठे छिडात मधूर सामसंगीत विजे के वल्लो हे की नहीं धर्म की रही धरा पर धूम रिक्षु होकर रहते सम्राट दै दिखलाते घर घर घूम गोरी को दिया दया का दान चीन को मिली धर्म की द्रिष्टी मिला था स्वर्ण भूमी को रत्न शील किसी हल को भिश रिष्टी किसी का हम निछीना नहीं प्रकृति का रहा पाल न यहीं हमारी जन्म भूमी थी यहीं कहीं से हम आये थे नहीं चरित्थे पूत भुजा में शक्ति नम्र तरही सदा संपन्न रिदय के गौरव में था गर्व किसी को देख न सके विपन्न हमारे संचे में था दान अदिथी थे सदा हमारे देव वचन में सथिर दय में तेज प्रतिग्या में रहती थी टेव वही है रक्त वही है देश वही साहस है वैसा ज्यान वही है शान्ति वही है शक्ति वही हम दिल्व्य आरे संतान जिये तो सदा इसी के लिए यही अभिमान रहे ये हर्ष निछावर कर दे हम सर्वस्व हमारा प्यारा भारत वर्ष भारत महिमा इस कविता को सुनने के बाद अब हम इस कविता की पंक्तियों का अर्थ समझेंगे हिमाले के आंगन में उसे किर्णों का देव पहार उशा ने हस अभिनन्दन किया और पहनाया ही रखार जगे हम लगे जगाने विश्व लोक में फैला फिर आलोक व्योंतम पुंच हुआ तब नश्ट अखिल संसुर्ती हो उठी अशोक भारत महिमा इस कविता की इन पंक्तियों से भारत की महिमा का गुनगान करते हुए कवी कैशंकर प्रसाज कहते है कि हिमाले परवत के आंगन में उशा अर्थात सुभा की किरणों ने हसकर भारत देश को किरणों का उपहार अर्थात भेट दिया है सुर्य की प्राता कालीन किरणे जब ओस की बूंदों पर पड़ती है तब ऐसा लगता है जैसे भारत देश का अभिनंदन करते हुए उशा अर्थात सुभा की किरणे भारत देश को हीरों का हार पहना रही हो सबसे पहले ग्यान का उदय भारत देश में हुआ अर्थात सबसे पहले हम भारत दवासी ग्यान रुपी किरणों के साथ नीन से जाग गए समस्त अर्थात पूरी दुन्या में अज्यानता का अंधकार छाया हुआ था उसे दूर करके सभी भारतवासी ने ज्यान रुपी प्रकाश फैलाने का पुनित अर्थात पावनकारी किया, जिससे संपूर्ल सुरुष्टी के सभी दुख, शोक दूर हो गये। वीमल वानी ने वीना ली, कमल कोमल कर में संपृत, सब्त स्वर सब्त सिंधु में उठे, छिडा तब मधुर साम संगीत, विजय केवल लोहे की नहीं, धर्म की रही धरा पर धूम, भिक्षू होकर रहते समराट, दया दिखलाते घर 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 घूम। भारत महिमा इस कविता की इन पंक्तियों से कवी कैशंकर प्रसाज कहते है कि, कि संगीत की देवी मांसरस्वती ने अपने कोमल हातों में वीना उठाई, और संगीत का अमृत्पान भारत वासियों को करवाया, वीना की जहनकार से सब्त सिंधुओं में सातों स्वरों की मोह पक सरगम गुंजने लगी, इसी तरह भारत देश में संगीत के वेद, साम वेद की रचना हुई, भारत देश पर कई बार विदेशियों ने हमला किया, फिर भी भारत की अखंडता कायम रही, भारत में प्राचीन काल से ही लोगों के मन में धर्म की प्रखर भावन रही है, और धर्म के रक्षकों ने संसार में धर्म का प्रचार किया, भारत देश में गौतम बुद्ध और वर्धमान महाविर जैसे धर्म पुरुशों ने विशाल सामराज छोड़ कर, भिक्षू बन कर, घर घर घूम कर, लोगों के कष्ट दूर करने का प्रैतन किया, धर्म का प रिष्टी, मिला था स्वर्ण भूमी को रत्न, शील की सीहन को भिश्रिष्टी, किसी का हमने चीना नहीं, प्रकृती का रहा पालना यही, हमारी जन्म भूमी थी यही, कहीं से हम आय थे नहीं, भारत महिमा कविता की इन पंक्तियों के माध्यम से, कवी कहते हैं कि भारत दे दीश वीरों की भूमी है, जिसमें पृत्वीराज चौहान ने अपने कटर शत्रू महम्मद गूरी को भी दया पुर्वक शमादान दे दिया था, भारत के महान समराट अशोक ने अपने पुत्र महेंद्र और पुत्री संगमित्रा को चीन में बौध धर्म का प्रचार प् रिष्टी मिली, समराट अशोक ने स्वर्ण भूमी अर्थात बर्मा के लोगों को बौध धर्म के त्रीरत्न अर्थात बुध धम्म और संध का ज्यान कराया, सीहल द्वीब अर्थात श्रीलंका को पंचशील के सिध्धानतों से भी अवगत कराया, भारत वासियों ने कभ भूमी प्राकुर्ती घटकों से सदय वसंपन रही है, प्रकुर्ती की हमारी भारत देश पर महान गुरुपा रही है, भारत सदा से हमारी जन्म भूमी है, इसकी हम संताने है, हम बाहर के किसी स्थान से आकर यहा बसे नहीं है चरित थे पूत, भुजा में शक्ती, नम्रता रही सदा संपन, रुदय के गाउरों में था गरो, किसी को देख न सके विपन, हमारे संचय में था दान, अती थी थे सदा हमारी देव, वचन में सत्य, रिदय में तीज, प्रतिज्या में रहती थी तेव भारत महिमा इस कविता की इन पंक्तियों से कवी कहते है कि हम भारतवासियों का चरित्र हमेशा से ही पवित्र रहा है, हमारी भुजाओं में शक्ती का संचार होता है, अर्थात वीरता की कभी कमी नहीं रही है, साथ ही विनम्रता, अर्थात नम्रता हमारा गहना है, हमने कभी अपनी उपलब्धियों पर घमन नहीं किया है। हमें अपनी सभ्यता और संस्कृती पर गर्व रहा है। हम कभी किसी को दुखी नहीं देख सकते। दीन दुखियों की सेवा करने के लिए हम भरतिय सदैवत्तत पर अर्थात तयार रहते हैं। आगी कभी कहते हैं कि संचय करना अर्थात धन और संपत्ति इखटा करना भारत वासियों की एक खूबी है। लेकिन उस संचय का उद्देश दान होता था। दान वीरता भारतियों का गुन रहा है। हमारे देश में अथितियों को सदा देवता समान माना जाता था। हम हमेशे अपनी प्रतिग्या पर अटल रहते थे। अर्थात हमारी प्रतिग्या द्रिड होती थी। वही है रक्त, वही है देश, वही सहस है वैसा ग्यान, वही है शांती, वही है शक्ती, वही हम दिव्य आर्य संतान। जीए तो सदा इसी के लिए यही अभिमान रहे यह हर्ष निचावर कर दे हम सर्वस्व हमारा प्यारा भारत वर्ष भारत महिमा इस कविता की इन पंक्तियों से कवी कहते है कि भारतवासी अपने अकीत के गौरों को नहीं भूल सकते इतने युगों के बाद भी हम उसी भारत देश के निवासी है आज भी हमारी रगों में वही रक्त है वही सास है वही शांती एवं वही ग्यान विद्यमान अर्थात मौजूद है हम वही दिव्य आर्य संतान है जिससे वर्तमान भारत में भारतियता को जीवित रखा भारतिय लोगों के मन में आज भी शांती और सा प्रसन्य और गौरवानवित है। हमें अभिमान है कि हमने इस भूमी पर जन्म लिया है। यह हमारा प्यारा भारत वर्ष है। यदि आवशक्ता पड़े तो इसके लिए अपना सर्वस्व भी न्यौचावर कर दे। संदेश, भारत महिमा इस कविता द्वारा हमें यह सीख मिलती है कि हमें अपने देश के संस्कृतियों और परमपराओं पर गरो करना चाहिए। और उस पर अपना सर्वस्व न्यौचावर करने के लिए सदर करने है।